नमस्कार, मैं दिव्या Bihari news में आपका स्वागत है। आज 18 दिसंबर दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बसों के लिए Bihar सरकार की नई गाइडलाइन जारी। राज्य के 7,100 से अधिक प्रारंभिक विद्यालय में मिलेगी खास सुविधा। दरोगा भर्ती परीक्षा में नकल करते पकड़े गए तीन अभ्यर्थी। पंकज त्रिपाठी ने किया मैं अटल हूं फिल्म के ट्रेलर की रिलीज डेट का ऐलान। भारत ने पहले वनडे में दक्षिण अफ्रीका को आठ विकेट से हराया। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SJVN Limited में graduate एवं technician पदों पर अप्रेंटिसशिप का मौका। भारत की मिनी रत्न कंपनी SJVN Limited की ओर से graduate एवं technician अप्रेंटिस के 400 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह सतलुज जल विद्युत निगम की ऑफिशियल वेबसाइट sjvn.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की शुरुआत आज से ही हो रही है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 7 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदक के पास संबंधित फील्ड में आईटीआई डिप्लोमा का सर्टिफिकेट या फिर इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। वहीं कुछ पदों के लिए ग्रेजुएशन के साथ एमबीए की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। बसों के लिए Bihar सरकार की नई गाइडलाइन जारी। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा बसों के लिए नई गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके तहत अब अगर बस 250 किलोमीटर से अधिक लंबी दूरी तय करता है तो उस बस के मालिक को दो ड्राइवर रखना अनिवार्य होगा। अगर इस नियम का पालन नहीं किया जाता है तो संबंधित बस का परमिट रद्द कर दिया जाएगा। इसके साथ ही विभाग के द्वारा यह भी नियम बनाए गए हैं कि अब वाहन का टिकट अधिकृत एजेंट से ही बुकिंग करना होगा और यह भी निर्धारित सरकारी दर पर होगा। ऐसे में अगर किसी के द्वारा अनाधिकृत एजेंट या व्यक्ति का उपयोग कर टिकट बुकिंग किया जाता है या फिर निर्धारित सरकारी दर से टिकट बुकिंग नहीं किया जाता तो ऐसी स्थिति में बस मालिक पर कार्रवाई की जाएगी और साथ ही उनका परमिट रिन्यूअल भी कर दिया जाएगा। विभाग के द्वारा दोबारा से सभी बस मालिकों को बस ड्राइवर, कंडक्टर का नाम, मोबाइल नंबर और परमिट संख्या बस पर लिखने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि परिवहन विभाग की ओर से यह नई गाइडलाइन यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए जारी किया गया है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे भिखारी ठाकुर के बारे में। भिखारी ठाकुर का जन्म आज के दिन अठारह में हुआ था। यह एक भारतीय भोजपुरी भाषा कवि, नाटककार, गीतकार, अभिनेता, लोक नर्तक, लोक गायक और सामाजिक कार्यकर्ता थे। उन्हें भोजपुरी भाषा के सबसे महान लेखकों में से एक माना जाता है और वे पूर्वांचल और Bihar के सबसे लोकप्रिय लोक लेखक हैं। भिखारी ठाकुर को अक्सर भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है और राय बहादुर उनकी रचनाओं में एक दर्जन से अधिक नाटक, मोनोलॉग्स उन्हें महिला भूमिकाओं में पुरुष अभिनेताओं को कास्ट करने वाले पहले व्यक्ति के रूप में भी श्रेय दिया जाता है। ठाकुर को नाच लोक रंगमंच परंपरा के जनक के रूप में भी जाना जाता है। 1900 की शुरुआत में उन्होंने एक अभिनेता, लेखक, गायक और नर्तक के रूप में अपना करियर शुरू किया। भिखारी ठाकुर ने उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस के बीच अपनी अधिकांश रचनाएं प्रकाशित की। उनकी प्रारंभिक कृतियां संवाद और संगीत नाटक थी। उनकी याद की रचनाएं, दार्शनिक रचनाएं, भजन, हरिकीर्तन और अन्य कविताएं थी। उन्नीस में उन्होंने भोजपुरी फिल्म विदेसिया के एक गाने में विशेष भूमिका निभाई। भिखारी नामा भिखारी ठाकुर के जीवन पर लिखा गया एक संगीतमय नाटक है। बहत्तर मिनट लंबी डॉक्यूमेंट्री फिल्म लौंडा नाच पर उनके नाम पर इसका नाम नाच भिखारी नाच रखा गया। राज्य के 7,100 से अधिक प्रारंभिक विद्यालय में मिलेगी खास सुविधा। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा नए साल में राज्य के सभी इकहत्तर हजार आठ सौ तिरसठ प्रारंभिक विद्यालय में स्मार्ट क्लास और इंटरनेट की सुविधा से जोड़ने के लिए स्वीकृति दे दी गई है। मालूम हो कि अब तक यह सुविधा राज्य के उन माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में उपलब्ध है जहां स्मार्ट क्लास संचालित हो रहे हैं। ऐसे में Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा ग्रामीण और दूरदराज क्षेत्रों के तमाम विद्यालयों में भी यह सुविधा बहाल करने की तैयारी की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रत्येक विद्यालय में दो स्मार्ट क्लास पर तीन लाख रुपए खर्च होंगे। ऐसे में कुल दो हजार एक सौ पचपन करोड़ नवासी लाख रुपए खर्च होने हैं, अनुमान लगाया गया है। देश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा प्लांट Bihar में होगा। यहाँ सोलर एनर्जी के मामले में Bihar आगामी डेढ़ वर्षों से बड़ी उपलब्धि हासिल करने वाला है। दरअसल Bihar के कजरा बिजली घर lakhisarai में आने वाले डेढ़ वर्षों में एक सौ पचासी मेगावाट सोलर बिजली का उत्पादन होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद यह देश में सबसे बड़ा सोलर बिजली का भंडारण क्षमता वाला यूनिट होगा। मालूम हो कि इसके लिए Bihar state power generation company limited के द्वारा टेंडर भी जारी कर दिया गया है। ऐसे में इस कार्य को पूरा करने के लिए एजेंसियों का चयन अगले वर्ष जनवरी तक किया जाएगा और मार्च तक कजरा बिजली घर का काम शुरू कर दिया जाएगा। बिजली कंपनी के द्वारा सौर ऊर्जा संयंत्र की ईपीसी लागत एक हजार एक सौ अठासी दशमलव चार एक करोड़, जबकि बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली की लागत छह सौ इक्कीस दशमलव तिरानवे करोड़ का अनुमान लगाया गया है। इसके अतिरिक्त उपयोग के आधार पर सामान्यतः बारह वर्षों की अवधि के पश्चात इन बैटरियों को बदलने की अनुमानित लागत चार सौ पैंतीस दशमलव तीन पाँच करोड़ होगी। इस प्लांट में न सिर्फ बिजली का उत्पादन होगा बल्कि बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली के माध्यम में देर शाम पिक आवर में भी पैंतालीस दशमलव चार शून्य मेगावाट बिजली आपूर्ति की जा सकेगी। मैट्रिक और इंटर की सेंटअप परीक्षा के बाद विशेष कक्षा में शामिल होंगे इतने छात्र। मैट्रिक और इंटर की सेंटअप परीक्षा के बाद विशेष कक्षा में राज्य भर से तीन लाख पचास हजार छात्र और छात्राएं शामिल होंगे, जिनके द्वारा इस केंद्र परीक्षा में कम अंक प्राप्त किया गया है। बता दें कि सबसे ज्यादा Bihar की राजधानी patna जिले से पैंतीस हजार चार सौ छिहत्तर छात्रों को विशेष कक्षा में शामिल किया जाएगा। मालूम हो कि यह पहली बार है जब विशेष कक्षा आयोजित की जा रही है, जो कि दिसंबर के तीसरे सप्ताह से शुरू होगी। इसके लिए छात्रों की जिलावार सूची तैयार कर ली गई है। बता दें कि विभाग के अनुसार ऐसे छात्र जिन्हें मैट्रिक और इंटर के सेंटअप परीक्षा में कम अंक प्राप्त हुए हैं, वह वार्षिक परीक्षा में बेहतर अंक प्राप्त कर सकें, इसलिए ये कक्षाएं आयोजित की जा रही हैं। इसकी सूचना सभी जिला शिक्षा कार्यालय को दे दी गई है। मालूम हो कि इन कक्षा में छात्रों को बोर्ड परीक्षा की तैयारी करवाई जाएगी, जो कि उनके स्कूल में ही आयोजित की जाएगी। इस विशेष कक्षा में पचास फीसदी से कम अंक लाने वाले सभी छात्रों को शामिल किया जाना है, लेकिन चालीस फीसदी से कम अंक वाले छात्र विशेष तौर पर इस विशेष कक्षा में शामिल होंगे।
दरोगा भर्ती परीक्षा में नकल करते पकड़े गए तीन अभ्यर्थी। बीते दिन Bihar और लोक सेवा आयोग की ओर से दरोगा भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई गई, जो कि दो पालियों में आयोजित हुई है। बता दें कि परीक्षा में करीब छह दशमलव छह शून्य लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। वहीं इस परीक्षा के लिए राज्य भर में छह सौ तेरह केंद्र बनाए गए थे। वहीं बीते दिन हुई इस परीक्षा को लेकर Bihar और लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के एस द्विवेदी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस परीक्षा के दौरान पूरे राज्य भर में तीन अभ्यर्थी ऐसे मिले हैं जो ओएमआर की कार्बन कॉपी घर से लाए थे। वहीं इसके अलावा अरवल में दो और हाजीपुर में एक अभ्यर्थी नकल करते हुए पकड़े गए। इसके बाद तीनों को परीक्षा में निष्कासित कर दिया गया और इसके अलावे अभी तक कोई और मामला सामने नहीं आया है। मालूम हो कि बीते दिन आयोजित इस परीक्षा में पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया गया। सभी परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे से मॉनिटरिंग भी की गई। वहीं परीक्षार्थियों को गहन जांच के बाद परीक्षा केंद्र में जाने दिया गया। मल्लयुद्ध प्रतियोगिता में बेगूसराय की बेटी ने चैंपियन बनकर जीती एक लाख कैश। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेले में आयोजित दो दिवसीय मल्लयुद्ध का समापन हो चुका है। बता दें कि प्रतियोगिता में बेगूसराय की रहने वाली जुगनू भारद्वाज के द्वारा संतावन किलोग्राम में रश्मि पहलवान को पटकनी देकर जीत हासिल की गई है और इस जीत के साथ ही जुगनू को एक लाख रुपए नगद पुरस्कार भी दिए गए। मालूम हो कि जुगनू का एक एक दाव इतना सटीक और इतना बढ़िया था कि जुगनू ने न सिर्फ प्रतिद्वंदियों को चित किया बल्कि दर्शकों का मन भी मोह लिया। जुगनू के जीतने के बाद दर्शकों के द्वारा उसके लिए खुलकर तालियां बजाई गई। अपनी इस जीत पर जुगनू भारद्वाज कहती है कि मैं पांच कुश्तियों के बाद मल्ल युद्ध में फर्स्ट आई हूं। मुझे एक लाख रुपए कैश दिया गया है, बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने सारे राउंड को एक मिनट के अंदर खत्म कर दिया। मैं नेशनल प्लेयर हूं और नेशनल मेडलिस्ट हूं और भगवान की कृपा रही तो इंटरनेशनल भी बन जाऊंगी। उन्होंने कहा कि वह आगे Bihar को ओलंपिक में रिप्रेजेंट करना चाहती हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे कशिश जलप्रपात के बारे में। कशिश जलप्रपात राजधानी patna से 170 किलोमीटर दूर Bihar के रोहतास जिले के अमझौर पंचायत में स्थित है। यहाँ की प्राकृतिक खूबसूरती अविश्वसनीय है। तरह तरह के पेड़ पौधे, वनस्पति, पक्षियों की चिलचिलाहट, पहाड़ से गिरते पानी की ध्वनि इस जगह को मनोरम और मंत्रमुग्ध बना देते हैं। बारिश के मौसम में Bihar में 200 से ज्यादा जलप्रपात दिखाई देते हैं और कशिश उनमें से एक है। मुगल सम्राट अकबर के दरबार इतिहासकार अबुल फजल द्वारा फारसी भाषा में लिखित पुस्तक आईने अकबरी अकबर का प्रशासन में भी इस जगह का उल्लेख है। इस जलप्रपात की ऊंचाई लगभग 800 फीट है और इस स्थान की विशेषता है कि कोई भी तीन दिशाओं में पहाड़ से गिरने वाली चार धाराओं को देखा जा सकता है। अरस्तु ने कहा है कि यह सही है जब उन्होंने कहा प्रकृति की सभी चीजों में कुछ अद्भुत है। इन स्थल की सुंदरता कल्पना से परे है और प्रतीत होता है कि प्रकृति परियों की कहानियों को बयां करती है। Bihar में कई प्रधानाचार्य का रोका गया वेतन, जाने वजह।
उच्च शिक्षा निदेशालय की ओर से राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों को यह जानकारी दे दी गई है कि वैसे अंगीभूत महाविद्यालय के प्रधानाचार्य के वेतन को बंद कर दिया जाए, जिनके द्वारा कैश बुक अपडेट नहीं रखा गया है। दरअसल शिक्षा विभाग की तरफ से गत सप्ताह आयोजित समीक्षा बैठक में यह तथ्य सामने आया था कि अधिकांश महाविद्यालय में छह माह से कैश बुक अपडेट नहीं किया गया है। इसके बाद इससे संबंधित रिपोर्ट कुल सचिवों से विभाग के द्वारा मांगी गई और साथ ही निर्देश दिया गया कि जब तक कैश बुक अपडेट नहीं किया जाता और उसकी रिपोर्ट मुख्यालय को उपलब्ध नहीं कराई जाती है, तब तक संबंधित प्रधानाचार्य का वेतन बंद रहेगा। आईपीएस विकास वैभव ने सुनाया अपने बिहारी होने का दर्द। इन दिनों आईपीएस विकास वैभव अपने हाल के दिए गए भाषण के चलते चर्चा में बने हुए हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से Bihar में बदलाव लाने की बात कही है और साथ ही अपने बिहारी होने का दर्द भी बयां किया है। उन्होंने बताया है कि वह बचपन में बेगूसराय रिफाइनरी में पढ़ाई करते थे, जहां बाहर से आए लोग Bihar के लोगों को अलग नजरिए से देखते थे। इसके बाद उनके पिताजी की पोस्टिंग मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में हो गई, जहां उन्होंने कक्षा नौ में केंद्रीय विद्यालय में प्रवेश लिया था। लेकिन कुछ दिनों बाद वहां के बच्चों के द्वारा भी उन्हें बिहारी कहकर चिढ़ाना शुरू कर दिया गया, जिससे उन्हें बहुत पीड़ा हुई। उन्होंने कहा कि उस दिन से ही मैंने यह ठान लिया था कि Bihar के इस छवि को बदल कर रहूंगा। उन्होंने कहा कि उस दिन बताना चाहता था कि Bihar को तुम क्या समझते हो, Bihar बौद्धिक ज्ञान का वाहक है। Bihar के लोग जब ठान लेते हैं तो वह टॉप भी करके दिखाते हैं, वह कुछ बड़ा करके भी दिखाते हैं। प्राचीन काल में Bihar ऐसा शब्द था जिसके चलते पूरे राष्ट्र में सम्मान का भाव जगता था। ऐसे में अपमान मुझसे सहा नहीं गया और मैंने बचपन में ही ठान लिया था कि मैं अपने जीवन काल में कुछ कर सकता हूँ या मेरी कुछ भूमिका हो सकती है जिससे Bihar शब्द पुनः सम्मान का सूचक बन जाए। इस योजना के तहत पांच लाख रुपए देगी सरकार। प्रदेश में रोजगार की चाह रखने वाले लोगों को छत्तीस सौ इलेक्ट्रिक मिनी बस मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के तहत सरकार देने वाली है। हर प्रखंड से सात लाभुकों को इसका लाभ मिलने वाला है। इन्हें पांच लाख रुपए सरकार की तरफ से मिलेंगे। परिवहन मंत्री शीला मंडल की तरफ से भी इसे लेकर बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ग्रामीण इलाकों में प्रखंड और पंचायत से मुख्यालय को जोड़ने के लिए सरकार द्वारा ये योजना बनाई गई है। आगे उन्होंने बताया कि पहले भी मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत तीन पहिया वाहन मुहैया कराया जा रहा था, जिसमें सत्तर हजार रुपए से लेकर एक लाख रुपए तक के मदद दिए जा रहे थे। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना में भी हर प्रखंड से सात लाभुकों को लाभ दिया जा रहा था। पंकज त्रिपाठी ने किया मैं अटल हूं फिल्म के ट्रेलर की रिलीज डेट का ऐलान। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक पंकज त्रिपाठी के द्वारा अपने फैंस के साथ अपनी बहुप्रतिशत पंकज त्रिपाठी ने किया मैं अटल हूं फिल्म के ट्रेलर की रिलीज डेट का ऐलान। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक पंकज त्रिपाठी के द्वारा अपने फैंस के साथ फिल्म मैं अटल हूं के ट्रेलर की रिलीज डेट की जानकारी साझा की गई है। बता दें कि पंकज त्रिपाठी के द्वारा अपने इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर साझा करते हुए इसका ऐलान किया गया है। इस तस्वीर में वह एक बोर्ड पकड़े हुए नजर आ रहे हैं और उस बोर्ड में लिखा हुआ है कि करो तैयारी, आ रहे हैं अटल बिहारी। वहीं इस तस्वीर के कैप्शन में अभिनेता के द्वारा लिखा गया है कि सब साथ मिलकर श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का स्वागत करते हैं। मैं अटल हूं का ट्रेलर 20 दिसंबर 2023 को रिलीज होगा।
यह फिल्म 19 जनवरी 2024 को सिनेमा घर में रिलीज होने के लिए तैयार है। वहीं अब रिलीज डेट सामने आने के बाद फैंस इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटेड हैं। Bihar Police की भर्ती परीक्षा अब हो सकती है ऑनलाइन। Bihar Police अवर सेवा आयोग के अध्यक्ष के एस द्विवेदी के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए यह जानकारी दी गई है कि आयोग के माध्यम से होने वाली Bihar Police की भर्ती परीक्षाएं भविष्य में कागज कलम के साथ न होकर ऑनलाइन हो सकती हैं। इस पर हमारे द्वारा तेजी से काम किया जा रहा है और जल्द ही इससे संबंधित प्रस्ताव राज्य सरकार को भेजा जाएगा। अगर आप भी Bihar Police की भर्ती परीक्षा में शामिल होने की सोच रहे हैं तो अब आपको इस मोड में परीक्षा देने के लिए भी मन ही मन तैयार हो जाना चाहिए, क्योंकि आने वाले एक से दो महीने में Bihar Police अवर सेवा आयोग के द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आयोजित करने को लेकर राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज दिया गया है। मालूम हो कि अब तक यह परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में आयोजित करवाई जाती थी। Bihar में पछुआ हवा ने बढ़ाई ठंड। Bihar में अगले पांच दिनों तक कनकनी से लोगों को राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। वहीं राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह में कोहरा छाया रहेगा, जिससे लोगों को सुबह में और तेज ठंड महसूस होगी। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक patna, भोजपुर, रोहतास, गया, छपरा, muzaffarpur, दरभंगा, भागलपुर सहित अन्य जिलों के अधिकतम व न्यूनतम तापमान में बदलाव देखने को मिलेगा। दिन में मौसम साफ रहने के बाद रात के तापमान में अधिक ठंड महसूस होगी। अगले पांच दिनों तक मौसम इसी तरह रहने वाला है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 18 दिसंबर से दिन के तापमान में गिरावट होने की संभावना है। ऐसे में कनकनी बढ़ सकती है। Bihar में अभी भी पछुआ हवा चल रही है। ऐसे में शाम के बाद अचानक से ठंड और हल्की हवा बढ़ रही है। 20 दिसंबर के बाद दिन के तापमान के साथ ही रात के तापमान में भी गिरावट हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 48 घंटे के बाद मौसम में बदलाव का अनुमान है। इसी बीच सुबह कोहरे का असर रहेगा, पर आसमान में बादलों के मंडराने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा। इंस्पायर अवार्ड के लिए बाल वैज्ञानिकों को राष्ट्रीय स्तर पर नवाचार के लिए किया जा रहा तैयार। Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर यह निर्देश दिया गया है कि बाल वैज्ञानिकों को राष्ट्रीय स्तर पर नवाचार का सोच विकसित हो, इसके लिए उन्हें प्रशिक्षित किए जाने का काम किया जाए। बता दें कि राज्य में ऐसा पहली बार हो रहा जब इंस्पायर अवार्ड के लिए चयनित दो हज़ार नौ सौ छप्पन बाल वैज्ञानिकों को जिला स्तर पर नवाचार के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि वे राष्ट्रीय स्तर पर शामिल हो सकें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंस्पायर अवार्ड के लिए सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छठी से दसवीं तक के विद्यार्थी शामिल होते हैं। इनसे नवाचार का आइडिया लिया जाता है और जिस छात्र का आइडिया बेहतर होता है और हटकर होता है उन्हें राष्ट्रीय स्तर के लिए चयन किया जाता है। इसी कड़ी में Bihar से दो हज़ार नौ सौ छप्पन बाल वैज्ञानिकों का चयन किया गया है, जिसे राष्ट्रीय स्तर पर शामिल होने के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। कैमरे के सामने आते ही टॉपर घोटाला मास्टरमाइंड बच्चा राय ने कही ये बात। टॉपर घोटाले का मास्टरमाइंड बच्चा राय पहली बार Bihar के vaishali जिले में ईडी की छापेमारी के बाद कैमरे के सामने आया। इस दौरान तबीयत खराब होने की वजह से बच्चा राय व्हीलचेयर के सहारे पहुंचा था। कैमरे के सामने आते ही उसने ईडी द्वारा किए जा रहे कार्रवाई को गलत बता दिया।
उसने कहा कि ईडी की छापेमारी में बरामद तीन करोड़ कैश बीएड कॉलेज में नामांकन कराने वाले स्टूडेंट से ली गई फीस थी। बैंक में टेक्निकल समस्या होने की वजह से उसे जमा नहीं करवाया जा सका था। कॉलेज के सचिव के कमरे में उसे सुरक्षित रखा गया था। आगे उसने बताया कि उसने ईडी की जब्त जमीन पर कब्जा नहीं किया है। जो भी पैसे बरामद हुए हैं वे पैसे छात्र से लिए गए थे। इस दौरान उसने कुछ दस्तावेज भी सामने रखे और कोर्ट जाने की बात कही। patna एयरपोर्ट के नए टर्मिनल भवन में मिलेंगी कई आधुनिक सुविधाएं। Bihar वासियों के लिए जल्द ही patna एयरपोर्ट का नया टर्मिनल बनकर तैयार होने वाला है। आधुनिक तरीके और तकनीकी मदद से भवन का निर्माण करवाया जा रहा। इसे बनाने का लक्ष्य दिसंबर 2022 ही था। बीच में कोरोना के कारण कार्यगति धीमा होने से इसमें समय लग रहा। हालांकि अब कार्यगति रफ्तार में है। उम्मीद है कि काम अप्रैल 2024 तक पूरा हो जाएगा। फिलहाल भवन का कार्य पचहत्तर प्रतिशत पूरा किया जा चुका है। मालूम हो कि इस नए टर्मिनल भवन का निर्माण बारह सौ नौ करोड़ की लागत से पूरा किया जा रहा, जिसकी सालाना क्षमता लगभग पचास लाख यात्रियों की है। इस नए एयरपोर्ट में पार्किंग और अन्य कई आधुनिक सुविधाएं दी जाएंगी। कक्षा छह के सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा के लिए जाने पैटर्न। अगर आप भी अपने बच्चों का नामांकन देश के तैंतीस सैनिक स्कूलों में से किसी एक में करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि देश के तैंतीस सैनिक स्कूलों में कक्षा छह और नौ में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है और इसकी प्रवेश परीक्षा इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को आयोजित करवाई जाएगी। ऐसे में आपको यह पता होना चाहिए कि सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा एक सौ पचास मिनट की होती है, जिनमें कुल तीन सौ प्रश्न पूछे जाते हैं। इन तीन सौ प्रश्नों में से भाषा, जनरल नॉलेज और इंटेलिजेंस विषय से पचास पचास नंबर के पच्चीस पच्चीस प्रश्न पूछे जाते हैं, जबकि गणित विषय से एक सौ पचास नंबर के पचास प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसे में इस परीक्षा में पास होने के लिए परीक्षार्थी को सभी विषय में अच्छा स्कोर करना जरूरी है। मालूम हो कि यह परीक्षा तेरह भाषाओं में आयोजित की जाती है, जिनमें अंग्रेजी, हिंदी, असमिया, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू शामिल है। ऐसे में अभ्यर्थी अपने सुविधा के अनुसार इनमें से किसी भी भाषा का चयन परीक्षा देने के लिए कर सकते हैं। एयरपोर्ट सेवा मामले में पूर्णिया वासियों को मिलेगी खुशखबरी। लंबे समय से पूर्णिया के लोग एयरपोर्ट सेवा शुरू होने के इंतजार में थे, तो पूर्णिया के लोगों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल एयरपोर्ट अथॉरिटी द्वारा बताया गया है कि पूर्णिया एयरपोर्ट से संबंधित प्रोजेक्ट अप्रूवल, एयरपोर्ट के डिजाइन का काम, साथ ही उसके लिए कंसल्टेंट की नियुक्ति पूरी की जा चुकी है। इसे सुलझाने को लेकर बैठकें जारी हैं। उम्मीद है कि यह मामला भी आगामी महीने तक सलट जाएगा। पूर्णिया एयरपोर्ट के इस मामले को सुलझाने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी और राज्य सरकार लगे हुए हैं। पीएम पद के लिए सीएम नीतीश कुमार को सर्वगुण संपन्न बताने पर बोली कांग्रेस। पिछले दिनों, पिछले कुछ दिनों से राजनीतिक गलियारों में ऐसी चर्चा चल रही थी कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पीएम पद के लिए सर्वगुण संपन्न है। वहीं अब इस पर Bihar कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि इसकी जानकारी नहीं है कि परीक्षा कहाँ हुई और नीतीश कुमार को कौन नंबर दे रहा है, लेकिन नीतीश कुमार बड़े लीडर हैं, इसमें किसी को कहाँ संशय है। उन्होंने कहा कि नेतृत्व कौन करेगा और नेता कौन होगा, ये सब चीजें कोऑर्डिनेशन कमेटी में तय होती है। गठबंधन के लीडर कौन बनेंगे या क्षेत्रीय स्तर पर तय नहीं होता है। लोकसभा चुनाव की तैयारी कैसे करनी है, इसको लेकर दिल्ली में कांग्रेस को कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हो चुकी है और पार्टी चुनाव की तैयारी में जुट गई है। इसके साथ ही उन्होंने डीएमसीएच में डॉक्टरों की शराब पार्टी पर अपनी टिप्पणी देते हुए कहा गया कि मुख्यमंत्री इस पर एक्शन ले रहे हैं, जिसने भी यह काम किया है उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। भारत ने पहले वनडे में दक्षिण अफ्रीका को आठ विकेट से हराया। बीते दिन भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए तीन मैचों के वनडे सीरीज के पहले मुकाबले में भारत के द्वारा आठ विकेट से जीत हासिल की गई है। बता दें कि बीते दिन हुए इस मैच में साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतते हुए पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। इसके बाद उनके द्वारा 116 रन बनाए गए, जिसका पीछा करते हुए भारत की टीम के द्वारा 16.4 ओवर में दो विकेट के नुकसान पर लक्ष्य को हासिल कर लिया गया और इसी के साथ टीम इंडिया ने दक्षिण अफ्रीका को उसी के घर में हरा दिया। बता दें कि भारत के लिए साई सुदर्शन के द्वारा शानदार बैटिंग करते हुए नाबाद पचपन रन बनाए गए। इसके अलावे श्रेयस अय्यर के द्वारा 45 गेंद में बावन रन बनाए गए। वहीं अर्शदीप सिंह और आवेश खान के द्वारा बॉलिंग में कमाल दिखाते हुए अर्शदीप ने 10 ओवर में सैंतीस रन देकर पांच विकेट लिए, तो वहीं आवेश खान के द्वारा आठ ओवरों में सत्ताईस रन देकर चार विकेट लिए गए। कुलदीप यादव को भी एक सफलता हाथ लगी। बता दें कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला उन्नीस दिसंबर 2023 को खेला जाना है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। तैमूर ने तेरह सौ अंठानवे में सुल्तान नुसरत शाह को हराकर दिल्ली पर कब्जा किया। उद्योगपति विजय माल्या का जन्म उन्नीस सौ पचपन में हुआ। राजधानी दिल्ली में उन्नीस सौ साठ में राष्ट्रीय संग्रहालय का उद्घाटन हुआ। सचिन तेंदुलकर ने उन्नीस सौ नवासी में अपना पहला एक दिवसीय क्रिकेट मैच पाकिस्तान के खिलाफ खेला था। अज्ञात विमान ने उन्नीस सौ पंचानवे में पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में हथियारों का जखीरा गिराया। भारत और अमेरिका के बीच उन्नीस सौ संतानवे में अंतरिक्ष अनुसंधान में सहयोग के लिए वॉशिंगटन संधि संपन्न हुई। राष्ट्रमंडल कुश्ती चैंपियनशिप में दो हज़ार सत्रह में भारत ने जीते तीस में से उनतीस स्वर्ण। भारत के छत्तीसगढ़ राज्य की संत परंपरा में सर्वोपरि माने जाने वाले संत गुरु घासीदास का जन्म सत्रह सौ छप्पन में हुआ था। भिखारी ठाकुर भोजपुरी के समर्थ लोक कलाकार, भोजपुरी कलाकार, संगीतकार और सामाजिक कार्यकर्ता भिखारी ठाकुर का जन्म अठारह सौ सतासी में हुआ था। एक प्रसिद्ध निबंधकार पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। भारतीय राजनीतिज्ञ तथा लोकसभा के सदस्य मुकुट बिहारी लाल भार्गव का निधन उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सीमा शुल्क विभाग के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सीमा शुल्क विभाग के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा कि क्या आपको सीमा शुल्क विभाग से होने का दावा करने वाले कॉल प्राप्त हुए हैं, भले ही आपने कुछ ऑर्डर ना किया हो। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा कि यह एक घोटाला है। भारतीय सीमा शुल्क विभाग व्यक्तिगत बैंक खातों में सीमा शुल्क का भुगतान करने के लिए कभी भी कॉल एसएमएस नहीं करता है। सीबीआईसी की वेबसाइट पर डीआईएन के साथ भारतीय सीमा शुल्क के सभी संचारों को सत्यापित करें।
व्हाट्सएप में बदलने वाला है स्टेटस लगाने का अंदाज। सोशल मीडिया की दिग्गज कंपनी व्हाट्सएप एक नए फीचर पर काम कर रही है, जो फिलहाल कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। दरअसल व्हाट्सएप ऐप में स्टेटस सेट करने के लिए दो नए ऑप्शन स्टेटस टैब के अंदर देने वाली है। वर्तमान में होता यह है कि हमें स्टेटस सेट करने के लिए स्टेटस टैब में जाकर कैमरा आइकन पर क्लिक करना होता है और तब हम स्टेटस सेट कर पाते हैं। ये ऑप्शन बॉटम में हमें मिलता है। नए अपडेट में कंपनी दो नए ऑप्शन स्टेटस टैब के अंदर देने वाली है, जहां यूजर्स को एक कैमरा आइकॉन और पेंसिल बटन टॉप राइट में देखने को मिलेगा। यहां से आप आसानी से स्टेटस को सेट कर पाएंगे। अगर आपको कोई मीडिया फाइल डालनी है तो आपको कैमरा आइकन पर क्लिक करना होगा और अगर कोई टेक्स्ट शेयर करना है तो पेंसिल बटन पर क्लिक करना होगा। नए अपडेट के जरिए कंपनी स्टेटस शेयर करने के एक्सपीरियंस को आसान और बेहतर बनाने वाली है। फिलहाल ये अपडेट कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है, जिसे आने वाले समय में कंपनी सभी के लिए रोल आउट कर सकती है।
और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन दुनिया का आठवां अजूबा बना है? ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर, option B Eiffel Tower, option C Konark का सूर्य मंदिर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर। अगला सवाल, हाल ही में किसको मुंबई उत्सव की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? Option A Mukesh Ambani, option B Aditya Birla, option C Anand Mahindra, option D Shiv Nadar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आनंद महिंद्रा। अगला सवाल, हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के लिए किसको गुजरात टाइटंस का कप्तान बनाया गया है? Option A Ishan Kishan, option B Mohammed Shami, option D Shubman Gill, option D Surya Kumar Yadav. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी शुभमन गिल। अगला सवाल, Bihar के राजवंशों और राजाओं के मिलान में कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए हर्यक वंश अजातशत्रु, ऑप्शन बी शिशुनाग वंश कालाशोक, ऑप्शन सी नंद वंश बिंबिसार, ऑप्शन डी मौर्य वंश बिंदुसार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नंदवंश बिंबिसार। अगला सवाल, पाल वंश के बाद Bihar में 12वीं सदी में किसका राज्य रहा? ऑप्शन ए नुहानी वंश, ऑप्शन बी खिलजी वंश, ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश, ऑप्शन डी तुगलक वंश।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गुढ़वा।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि कुमार राज, रवि रंजन कुशवाहा, रंजीत मिश्रा, विवेक मिश्रा, साहिल मोहम्मद, मोहम्मद इरफान, रवि कुमार राम, सादुल्ला पल्लवी, मंटू कुमार, विकास दास, कृष्णा पासवान, रंजन कुमार, अतीक खान, अनवर करीम खान, पंकज कुमार दास, विद्यासागर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के विद्यालय में पहले की तुलना में वर्तमान में क्या-क्या परिवर्तन आए हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।